हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आज आपके लिए नया चैप्टर लेके आया हूँ, अठारहवां चैप्टर है ये आर के झा बुक का, जिस चैप्टर का जो नाम है वो है ganitiye tarkshakti, यानी कि mathematical reasoning. अब इस चैप्टर में आप जो पढ़ने वाले हैं वो क्या पढ़ने वाले हैं, उससे पहले चैप्टर का नाम समझ लीजिए, एक बार बता देता हूं। ganitiye tarkshakti, arithmetical reasoning या फिर mathematical reasoning इसे कहा जाता है। तो आपको इस चैप्टर में समझना यह है, पूरे चैप्टर में, इस चैप्टर में नाम में ही छपा हुआ है मैथमेटिक, तो यानी कि मेरा कोई रोल है ही नहीं, यानी कि reasoning नहीं है, लेकिन क्योंकि आगे तर्क शक्ति आ गया इसलिए reasoning आ गई। तो इस चैप्टर में, इस पूरे चैप्टर में जो हम पढ़ने वाले हैं वो मेनली कितने चैप्टर पढ़ने वाले हैं मैं आपको बता देता हूँ। फर्स्ट चैप्टर मैथ का जो हम पढ़ेंगे परसेंटेज। अगर परसेंटेज इस बच्चे से नहीं आती वो क्वेश्चन नहीं कर पाएगा। Second number system, number system math का है। थर्ड हम जो पढ़ने वाले हैं मेनली चैप्टर्स बता रहा हूं, एज। एज reasoning में भी आता है, लेकिन वो मैथ का ही पोर्शन है, मैथ में हम लोग पढ़ते हैं ज्यादातर, और ज्यादातर हम लोग नहीं पढ़ते हैं। नंबर सिस्टम का मैक्सिमम पार्ट आने वाला है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट इसमें जो हम क्वेश्चन पढ़ेंगे वो हमारे पास प्रॉफिट एंड लॉस के भी क्वेश्चन आ जाएंगे, प्रॉफिट एंड लॉस, ठीक। और reasoning की बात करूं तो reasoning का वेन डायग्राम का क्वेश्चन आएगा इस एक चैप्टर में मेनली। तो वन टू थ्री फोर फाइव चैप्टर्स तो ये हो ही गए, और भी कई सारे क्वेश्चन हैं जो इसमें आने वाले हैं। ganitiye tarkshakti मैथ के चैप्टर मोस्ट इंपॉर्टेंट। हाँ, तीसरी चीज सिंप्लीफिकेशन। सिंप्लीफिकेशन जिसे नहीं आती वो नॉर्मली क्वेश्चन नहीं कर पाएगा, है ना। सॉल्व करना कैसे, जिस किसे कहते हैं। तो इस चैप्टर में हम मेनली जो ज्यादातर क्वेश्चन पढ़ेंगे वो एज वाले पढ़ेंगे या फिर परसेंटेज वाले पढ़ेंगे, नंबर सिस्टम वाले पढ़ेंगे। और जैसे कि आपने सुना होता है ना कि नंबर, नंबर सिस्टम से क्वेश्चन मैं बता देता हूँ, सर वाले, पैर वाले, मुर्गी, चूहे, बैल, इनके कितने पैर हैं, ये जो क्वेश्चन होते हैं ये वाले क्वेश्चन हो गए। और भी काफी सारे क्वेश्चन हैं, इतने परसेंट पास हुए, इतने परसेंट फेल हुए, परसेंटेज वाले क्वेश्चन आ जाएंगे, प्रॉफिट एंड लॉस के। तो मतलब ये मेनली चैप्टर हैं जो चैप्टर में पढ़ने वाले। तो इसमें रोल जो वो मैथ का है, तो थोड़ी सी कैलकुलेशन पर आपको ध्यान देना पड़ेगा। जिन बच्चों की कैलकुलेशन अच्छी नहीं होगी उनको थोड़ा सा इशू होने वाला है, बट टेंशन नॉट, अगर मैथ अच्छी नहीं भी है तो reasoning तो ठीक है ना, reasoning पढ़ रहे हो। ये चैप्टर क्यों दिया गया है reasoning में फिर, जब सब कुछ मैथ का ही है? ये चैप्टर reasoning में इसलिए दिया गया है कि कुछ बच्चे SSC स्टेनो की तैयारी करते हैं, कुछ ऐसे चैप्टर्स की, ऐसे कोर्स की तैयारी करते हैं जिसमें क्या नहीं आता, जिसमें मैथ नहीं आता, तो उसमें भी मैथ दे सकें, इसलिए आपको एक चैप्टर तक पकड़ा दिया, ताकि वो लोग आपको चेक करने के लिए मैथ अगर चेक करना है तो वो reasoning का एक चैप्टर दे दे, ताकि वो ये भी कह सकते हैं कि हमने मैथ नहीं दी, हमने तो reasoning का चैप्टर दिया है। तो दैट्स वाई एक चैप्टर दिया गया है, लेकिन मैथ के नॉर्मल चैप्टर्स, नॉर्मल क्वेश्चंस आएंगे। अगर आपकी थोड़ी सी भी मैथ कैलकुलेशन ठीक ठाक है तो आप क्वेश्चन कर सकते हो, ठीक है। करना कैसे है, दो तरीके हैं, एक्स वाई मान के जो हम करते आए हैं मैथ में, एंड सेकंड तरीका ऑप्शन उठा के। मैं दोनों तरीके आपको बताने वाला हूँ। तो वो शुरुआत करेंगे हम लोग, यहाँ पे मैं आपको कराऊंगा। उससे पहले आपको क्या करना है, क्वेश्चन आपको साइड में, क्वेश्चन आपको यहाँ साइड में दिखते रहेंगे और मैं इधर आपको सॉल्व कराता रहूंगा। आप पहले देख लीजिए क्लियर चमक रहा नहीं चमक रहा, फिर मैं साइड में शुरू करते हैं। क्वेश्चन इधर दिखेंगे, इधर मैं कराऊंगा। तो आप अगर क्वेश्चन देखेंगे तो इस पूरे चैप्टर में, इस पूरे चैप्टर में आज कोशिश ये कर रहा हूं कि आपको अच्छे व चमके साफ साफ सब कुछ, तो कोई गलती ना हो, क्योंकि कल एक्चुअली मैंने वीडियो बनाई थी एंड then हुआ क्या कि आवाज़ नहीं आई, तो एक बार मैं आवाज़ चेक कर लेता हूँ, सब कुछ चेक कर लेता हूँ, देन फिर हम लोग शुरू करते हैं कि हमारी आवाज़ आज मेरे ख्याल से आपको सही आ रही होगी और अब सब कुछ सही आ रहा होगा। तो यहाँ क्वेश्चन देखेंगे, इधर मैं सॉल्व कराऊंगा। सबसे पहले आज अठारहवां चैप्टर है गणित शक्ति का, यानी कि आर के झा बुक का, अरिहंत का। साइड में क्वेश्चन दिखते रहेंगे, इधर मैं सॉल्व कराता रहूंगा। पहले पार्ट में आज मैं आपको सारे एग्जाम्पल्स करा रहा हूँ, हर टाइप के क्वेश्चंस इसमें आएंगे, एंड देन फिर मैं आपको सॉल्यूशन कराऊंगा। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए आपको शुरुआत करेंगे क्वेश्चन की। क्वेश्चन इधर दिखेंगे, इधर मैं सॉल्व कराऊंगा। तो ये मैं रफ कर देता हूं सबसे पहले, उसके बाद हम लोग शुरू करते हैं आज की क्लास, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे पूरा एग्जाम्पल सारे मैं कराऊंगा आज ही की वीडियो में, या कुछ आज करा दूंगा, कुछ मैं आपको कल करा दूंगा। तो सबसे पहले पहला एग्जाम्पल आपको इधर दिख रहा है। आपसे बोला गया कितनी बत्तखें कम से कम संख्या में फॉर्मेशन बनाकर तैर सकती हैं यदि एक बत्तख के आगे दो बत्तखें हैं और एक बत्तख के पीछे दो बत्तखें हैं। तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट है बेटा, क्या करना है देखो, बच्चे इस क्वेश्चन में क्या गलती करते हैं, वो बनाते हैं एक बत्तख, इसके आगे दो बत्तख और इसके पीछे दो बत्तख और दो बत्तखों के बीच में एक बत्तख। बोले सर पांच हो गया, आंसर लगाए थे पांच, लेकिन नहीं बेटा रुक जाओ जरा। आपने एक कहावत सुनी होगी, पुराने जमाने में चला करती थी, लेकिन सुनिए आप सबने होगी, ये तीतर के दो पीतर, तीतर तीतर के दो आगे तीतर, दो तीतर के बीच में तीतर, बताओ कितने तीतर। ये एक कहावत पहले जमाने में पहेलियां चला करते थे ना, उस तरीके की पहेली चैप्टर में मेनली पूछी जाएंगी। क्योंकि इसने कम से कम बोल दिया इसलिए ये पांच आपका आंसर नहीं होगा। क्यों? क्योंकि देखिए अगर मैं ये दो मिटा भी देता हूं तो आप गौर करिए, एक बत्तख के आगे दो बत्तख, बोले इसके बाद आगे दो बत्तख है, बोले हाँ है। एक बत्तख के पीछे दो बत्तख, देखो उसके पीछे दो बत्तख है, बोले हाँ है। और दो बत्तख के बीच में एक बत्तख, बोले हाँ सर वो भी है। यानी कि तीनों कंडीशन फॉलो हो रही है। कम से कम कितनी बैठी हुई है? तीन, यानी कि तीन बैठी है तो भी ये कंडीशन फॉलो हो रही है। अगर एक और कम कर दूंगा तो फॉलो नहीं होगी। तो कम से कम कितनी बत्तखें चाहिए? तीन। तो आपका आंसर कितना हो जाएगा? तीन। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन थोड़ा बहुत समझने की बात है। बात करते हैं दूसरे क्वेश्चन पे आते हैं, टाइम वेस्ट नहीं कर रहे अपना। दूसरा क्वेश्चन क्या है, एक अस्पताल में कुछ मरीज हैं, डॉक्टर ने अपनी बीमारी के बारे में बताया। देखो दो तरीके से कर सकते हैं इस क्वेश्चन को, क्वेश्चन साइड में दिख रहा है, एक वेन डायग्राम मेथड है, एक आपका डायरेक्ट मेथड है। मैं दोनों ही बता देता हूं, फिर आपको जो अच्छा लगे आप कर सकते हो। वेन डायग्राम मेथड क्या कहता है हमारा कि आपसे दो चीजों के बारे में बात चल रही है, दो चीजें बना लो। एक उन्होंने बोला है डायबिटीज और दूसरा उन्होंने बोला है हाई ब्लड प्रेशर, उच्च रक्तचाप मतलब हाई ब्लड प्रेशर। तो तीन दो चीजों की बात चल रही है। आपसे बोला 40 रोगियों को मधुमेह है, यानी कि डायबिटीज है, मैंने लिख दिया ब्रैकेट में 40, इस सर्कल में मुझे 40 चाहिए। और तीस रोगों को उच्च रक्तचाप है, हाई ब्लड प्रेशर तीस लोगों को, मैंने तीस लिख दिया। आपसे बोला है बाईस रोगियों को मधुमेह और उच्च रक्तचाप दोनों है। तो बेटा जिनको दोनों है, सबसे पहले काम क्या करना होता है, वेन डायग्राम का रूल है कि सबसे पहले आप वो रखो जो कॉमन है। क्यों? क्योंकि बाईस लोगों को दोनों है तो वो इन दोनों के बीच में आएंगे, इस वाले सर्कल में भी आएगा, इस वाले सर्कल में भी आएगा। अब जब आ गया तो आपने क्या देखा, डायबिटीज वाले सर्कल में मुझे चालीस चाहिए, बाईस ऑलरेडी मौजूद है, तो बच्चे कितने? बोले अट्ठारह बच्चे सर। इस वाले सर्कल में आपको तीस चाहिए, बाईस ऑलरेडी मौजूद है, बच्चे कितने? आठ बचे। तो आपने जोड़ के देखा कितना हो गया, बोले बाईस आठ तीस, तीस और अट्ठारह सर अड़तालीस हो गया। कितना हो गया? अड़तालीस हो गया। नहीं, अड़तालीस लोग ऐसे हैं जिनको या तो डायबिटीज है या हाई ब्लड प्रेशर है या दोनों है। अब आगे बढ़ते हैं, आगे क्या बोला था उसने, बोला था सत्रह रोगियों को ना तो मधुमेह ना ही उच्च रक्तचाप। तो बेटा अड़तालीस तो ये आ गए जिन्हें डायबिटीज है या हाई ब्लड प्रेशर है, और सत्रह ऐसे हैं जिन्हें ये दो बीमारी तो नहीं है। आपसे पूछा टोटल वेट कितने कर रहे हैं, तो अड़तालीस ये है, सत्रह ये है, दोनों को जोड़ देंगे, आंसर कितना हो गया पैंसठ। अब कुछ बच्चों के दिमाग में आता है सर सत्रह को इनको तो ना ये है ना ये है, तो रोगी कैसे हो गए? बेटा जो वेट कर रहे हैं उनको ये दो बीमारी, लेकिन कोई और तो हो सकती है ना, रोगी तो हो सकते हैं, वो किसी और बीमारी के रोगी हो सकते हैं, ये दोनों नहीं हो सकता कोई और बीमारी हो, क्योंकि उसने बोला वेट कितने लोग कर रहे हैं, तो वेट की बात चल रही है, कितने लोग प्रतीक्षारत है, प्रतीक्षारत रोगियों की कुल संख्या तो सत्रह है, इन्हें ये दो बीमारी तो नहीं है लेकिन वो वेट तो कर रहे हैं ना, इसलिए तो दिए हैं आपको। तो अड़तालीस आ गई, ये सत्रह आ गई, आंसर कितना हो गया पैंसठ। यह है वेन डायग्राम मेथड कि पहले कॉमन रखो फिर सॉल्व करो एंड then solve कर दो। दूसरा तरीका क्या होता है, दूसरा तरीका होता है डायरेक्ट मेथड। उसमें क्या करना होता है कि चालीस लोगों को डायबिटीज है, तीस लोगों को हाई ब्लड प्रेशर है, और इनमें से बाईस ऐसे हैं जिन्हें दोनों है, तो आप दोनों को जोड़ेंगे क्योंकि चालीस तीस सत्तर, लेकिन बाईस कॉमन है, तो आप सत्तर में से बाईस माइनस कर देंगे, लॉट फिर के कितना आ जाएगा, बोले सर अड़तालीस आ जाएगा। और सत्रह ऐसे हैं जिनको कुछ नहीं है, तो दोनों में सत्रह जोड़ दूंगा, फिर से कितना आ गया पैंसठ आ गया, आपका आंसर हो गया। ये दूसरा तरीका है। I hope आपकी समझ में आ गया होगा, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। अगर आपकी समझ में आ गया है तो अब आते हैं तीसरे क्वेश्चन पर। ये अच्छा सा क्वेश्चन था। अब तीसरा क्वेश्चन और अच्छा है, मुर्गी सर वाला है, ये आपको और दिक्कत देने वाला है, तो इसको भी मैं एक्सप्लेन कर देता हूं। उसके लिए पहले ये दो क्वेश्चन रफ कर देता हूं, दो दो करके सॉल्व करते हैं, दो क्वेश्चन दिख रहे हैं सॉल्व करा दिए, फिर दो दिखेंगे फिर सॉल्व करा दूंगा। तो अब अगले दो क्वेश्चन क्या है, अगले क्वेश्चन की अगर आप बात करेंगे तो आपसे बोला एक समूह में उतनी ही मुर्गियां हैं जितने भेड़ हैं, ठीक है भाई। तो सपोज करिए मुर्गियों की जो मैंने संख्या मान ली बेटा, वो मैंने मान ली एक्स, तो भेड़ों की भी कितनी हो जाएगी? बोले सर भेड़ों की संख्या भी हो जाएगी एक्स। फिर क्या बोला, पुरुष बकरियों से दोगुने और बकरियां भेड़ों से दोगुनी है। अगर बकरियां भेड़ों से दोगुनी है बेटा, तो भेड़ मैंने एक्स माने तो बकरी कितनी हो जाएंगी टू एक्स, और पुरुष बकरी से दोगुने हैं, तो अगर बेटा बकरी टू एक्स है तो पुरुष हो जाएंगे फोर एक्स। क्लियर हो गई बात। अब आगे क्या बोला आपसे, आपसे बोला यदि पैरों की कुल गणना चौवालीस है, टोटल पैर दे दिए चौवालीस, तो कितने चार पैर वाले जानवर हैं? अब एक बात बताओ बेटा, इन सबको अगर आप जोड़ोगे तो मुर्गी के कितने पैर होते हैं? बोले टू, तो टू एक्स हो गया, प्लस ये मुर्गी के पैर आ गए।
मुर्गी, ठीक है, एम लिख दिया मैंने। भेड़ के कितने पैर होते हैं? बोले सर भेड़ के चार पैर होते हैं, तो भेड़ यानी कि बी लिख दिया मैंने, तो चार यानी कि चार एक्स प्लस बकरी के कितने पैर होते हैं, तो ये भेड़ है तो बी एच लिख दिया, बकरी को मैंने बी लिख दिया, तो बकरी के टू एक्स हैं और चार पैर होते हैं, तो दो एक्स और गुणा कर देंगे चार से कितना हो जाएगा, चार दूनी आठ एक्स प्लस पुरुष, तो मैंने पी लिख दिया। पुरुष के कितने पैर होते हैं? बोले सर पुरुष के पैर की अगर हम बात करेंगे तो आपने क्या देखा, चार एक्स पुरुष हैं और हर पुरुष के दो पैर होते हैं, चार दूनी आठ एक्स। टोटल आपने जब जोड़ा तो आपके पास कितना आ गया, आपके पास आ गया आठ आठ सोलह, चार बीस और दो बाईस। और इनकी जो वैल्यू दी गई है वो कितनी दी गई है, तो इनकी वैल्यू उसने दी है चौवालीस, यानी कि चौवालीस पैर है। तो बाईस एक्स की वैल्यू जो दे दी वो चौवालीस दे दी। तो यहां से अगर मैं x की वैल्यू पूछूंगा तो कितनी हो जाएगी, बाईस दूनी चौवालीस यानी कि दो। X की वैल्यू निकल के आ गई। अब वो किसी को भी पूछ सकता है, उसने पूछा चार पैर वाले जानवर, तो चार पैर वाले कितने हैं, बकरी के चार पैर होते हैं और भेड़ के चार पैर होते हैं, तो दो एक्स और एक्स यानी कि तीन एक्स, तो तीन एक्स की वैल्यू उसने आपसे पूछी है, तो तीन ऐसी रहेगा, एक्स की वैल्यू हो जाएगी दो, तीन दूनी छह, आपका आंसर कितना हो गया छह, यानी कि चार पैर वाले जानवरों की संख्या कितनी आ गई बेटा, छह। क्लियर हो गई बात? बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट था, आप नॉर्मली कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। मुर्गी एक्स, भेड़ एक्स, क्योंकि दोनों की संख्या समान थी, बकरी भेड़ों पे दो गुनी थी टू एक्स और पुरुष बकरी पे दो गुनी थे यानी कि चार एक्स। मुर्गी के दो पैर होते हैं तो टू एक्स हो गया, भेड़ के चार पैर होते हैं तो फोर एक्स हो गया, बकरी के चार पैर होते हैं चार दूनी आठ एक्स हो गया, और पुरुष के दो पैर होते हैं चार दूनी आठ एक्स हो गया। इनकी टोटल पैरों की संख्या कितनी दी थी चौवालीस, सबको जोड़ दिया बाईस एक्स आ गया, वैल्यू हो गई चौवालीस। तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, बोले बाईस दूनी चौवालीस, एक्स की वैल्यू हो जाएगी दो। तो कितना हो गया, बोले सर आपसे पूछा जब एक्स की वैल्यू आ गई तो आपसे पूछा चार पैर वाले जानवर, तो चार पैर वाले हैं कौन कौन से, बोले भेड़ और बकरी। तो बकरी के हैं टू एक्स, भेड़ के हैं एक्स, टू एक्स और एक्स कितना होता है थ्री एक्स, यानी कि थ्री एक्स की वैल्यू पूछी है, तो एक्स की वैल्यू है टू, थ्री ऐसी आ गया, एक्स की वैल्यू रख दी तीन दूनी छह, यानी कि चार पैर वाले जानवर कितने आ गए छह, मेरा आंसर कितना हो गया बेटा छह। तीन क्वेश्चन कंप्लीट हुए। चौथा देखिए, चौथे क्वेश्चन में क्या बोला, इसे रफ कर देता हूं मैं। अब आते हैं चौथे क्वेश्चन पे। तो चौथे क्वेश्चन में उन्होंने बोला कितने समय में एक बंदर 60 फीट लंबे पेड़ के शीर्ष पर पहुंच जाता है यदि वह एक सेकंड में तीन फीट उछलता है, तुरंत दो फीट फिसल जाता है। अब बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। देखो कोई एक पेड़ मान लो, एक 60 फीट का पेड़ है, एक बंदर है, वो सबसे पहले तीन फीट उछल रहा है और फिर दो फीट फिसल जा रहा है, यानी कि टोटल एक सेकंड में वो एक फीट चल रहा है। कंक्लूजन ये है, तीन फीट उछला और दो फीट नीचे फिसल गया, यानी कि एक दो तीन अगर मैं मार रहा हूं तो ऊपर गया और फिर दो फीट नीचे गया, यानी कुल एक फीट चला। क्लियर हो गई बात, इतनी बात। अब आपने क्या समझा, तो बच्चे क्या करते हैं, बोले सर एक सेकंड में एक फीट, साठ फीट खंबा है, साठ फीट आंसर लगा के आ जाते हैं, बोले साठ सेकंड खत्म हो गई बात। लेकिन गलत, क्यों गलत? देखो यहां से वो जाएगा, फिसलेगा, जाएगा, फिसलेगा, जाएगा, फिसलेगा, जाएगा, फिसलेगा, जाएगा, फिसलेगा, लेकिन जब अंत में तीन सेकंड चलेगा, एक सेकंड में कितना चला था तीन फीट, कूद कितना था तीन फीट, तो आखिरी के तीन फीट जब वो कूदेगा आखिरी के तीन फीट जब वो कूदेगा तो वो ऊपर पहुंच जाएगा, और जब ऊपर पहुंच जाएगा तो नीचे नहीं फिसलेगा। फॉर एग्जाम्पल इसको अगर मैं समझाना चाहूं तो आप देखो कि ये एक मार्कर है, यहां से एक बंदा ऊपर जाएगा फिसलेगा, ऊपर जाएगा फिसलेगा, ऊपर जाएगा फिसलेगा, ऊपर जाएगा फिसलेगा, लेकिन जब एंड के आखिरी के जो तीन फीट होंगे जो ऊपर जाएगा तो बैठ जाएगा, और जब ऊपर बैठ जाएगा तो नीचे नहीं फिसलेगा। यानी कि आखिरी के तीन फीट जब कूदेगा वो एक सेकंड में कूदेगा और नीचे नहीं फिसलेगा। तो आपको सबसे पहले क्या करना होता है इन क्वेश्चनों में कि टोटल जितने फीट भी बोला गया है उसमें से एक सेकंड में वो जितना भी कूद रहा है बिना फिसले, पहले वो हटा देने होते हैं, क्योंकि वो जितने भी फिट है वो एक सेकंड में कूदेगा। तो आपने सबसे पहले तीन फीट हटा दिया, कितने सेकंड आ गए, कितने फीट आ गए, सत्तावन फीट। जब आपने तीन फीट हटा दिया तो आपने देखा एक सेकंड, एक फीट जो है वो एक सेकंड में कूद रहा था, तो बेटा सत्तावन फीट जो है वो कितने सेकंड में कूदेगा, बोले सत्तावन सेकंड में कूदेगा। सिंपल सा कॉन्सेप्ट। लेकिन अब जो आखिरी के तीन फीट हैं वो, वो कितने सेकंड में कूदेगा, एक सेकंड में, क्योंकि एक सेकंड में तीन फीट कूद रहा है, और आखिरी के तीन फीट जब कूदेगा तो वो नीचे नहीं फिसलेगा। तो सत्तावन सेकंड ये हो गए, एक सेकंड ये हो गया, सत्तावन और तीन कितना फीट होता है, साठ फीट, और सत्तावन और एक कितने सेकंड होते हैं, अट्ठावन सेकंड। यानी कि साठ फीट कूदने में, पूरा चढ़ने में उसे कितने सेकंड लगेंगे, अट्ठावन सेकंड। शॉर्टकट क्या है, शॉर्टकट यह है कि जितने भी फिट का खंबा बोला उसमें से पहले वो जितना कूद रहा है वो माइनस कर दो बिना फिसले। तो एक सेकंड में वो तीन फीट कूद रहा था, टोटल साठ फीट का खंबा था, पहले आपने तीन माइनस कर दिया, कितना आ गया, सत्तावन फीट। सत्तावन फीट निकाल लो, तो आपने देखा था तीन फीट कूद रहा था, दो फीट फिसल रहा था, यानी कि एक सेकंड में एक फीट, तो सत्तावन सेकंड में सत्तावन फीट। और आखिरी के तीन फीट जो है वो कितने सेकंड में चलेगा, एक सेकंड में, तो सत्तावन और एक कितने सेकंड हो गए, अट्ठावन सेकंड, यानी कि साठ फीट चढ़ने में उसे कितने सेकंड लगेंगे, अट्ठावन सेकंड। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार रिपीट होता है, तो बहुत ध्यान से बहुत अच्छे से समझ लेना, क्योंकि ये क्वेश्चन आएगा, अभी प्रैक्टिस सेट में भी आएगा, तो मैं इसको रिपीट करूंगा, तो आप टेंशन मत लो, और भी कराऊंगा क्वेश्चन, लेकिन इस क्वेश्चन को एक बार और रिपीट करके देखना और कॉपी में नोट जरूर करना, क्योंकि ये क्वेश्चन काफी बार रिपीट हुआ है, एक आध बार नहीं काफी बार। क्लियर हो गई बात? अगले क्वेश्चन पे आते हैं, चार क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। पांचवा क्वेश्चन देखिए, पांचवा क्या है? पांचवा क्वेश्चन बोला ए तथा बी की कुल आयु बी तथा सी की कुल आयु से बारह वर्ष अधिक है। चलिए देखिए, ये मैंने रफ कर दिया, क्वेश्चन आपको दिख रहा है। क्वेश्चन में बोला गया ए तथा बी की कुल आयु, यानी कि ए प्लस बी, बी तथा सी की कुल आयु से बारह अधिक है, यानी कि बी प्लस सी प्लस बारह। फिर क्या बोला, तो बताइए सी ए से कितने वर्ष छोटा है। अब एक बात बताओ यार, सिंपल सा, इस बी से बी कट जाएगा, क्योंकि जब बी इधर जाएगा तो प्लस बी और माइनस बी आपस में कैंसिल हो जाएंगे, यानी कि ए की वैल्यू जो आ गई कितनी आ गई, सी प्लस बारह। तो आप देखते ही बता सकते हो। आपसे क्या पूछा है, सी ए से कितने वर्ष छोटा है, बोले बारह वर्ष छोटा है, क्योंकि सी में जब बारह जोड़ रहा हूं तब ए के बराबर पहुंच रहा हूं, यानी कि सी में is equal to लगा लो, कहीं कंफ्यूजन हो जाए आपको, कि सी में जब मैं बारह जोड़ रहा हूं तो मैं ए के बराबर पहुंच रहा हूं, यानी कि सी जो है वो ए से कितने वर्ष छोटा हो गया, बोले बारह वर्ष छोटा हो गया। आपका आंसर कितना हो गया, बारह वर्ष। आप इसे लिख सकते हो कि C is equal to A और बारह चला गया इधर ए माइनस बारह, यानी कि ए में से बारह माइनस करोगे तो सी आएगा। तो ए कितने वर्ष छोटा हो गया, बोले बारह वर्ष छोटा हो गया। क्लियर हो गई बात? तो ये थे हमारे पांच क्वेश्चन।
जो आपकी समझ में आ गए होंगे। अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है आपका, क्लियर? तो अगले क्वेश्चन में बोला गया ए और बी की आयु का गुणनफल पैंसठ और योगफल अट्ठारह है, उनकी आयु का अंतर बताओ। देखो इस क्वेश्चन में क्या करना है, ना तो मैं ऑप्शन से कहूंगा ना मैं कहूंगा आप किसी भी तरीके से करो, इसको माइंड में कर सकते हो। कैसे कर सकते हो माइंड में, कि आप सोचो ए और बी की आयु का गुणनफल कितना बोला है पैंसठ। अब मुझे ध्यान से सोचो कि ऐसे कौन से अक्षर हैं, कौन से नंबर हैं जिनका गुणा करने में पैंसठ आ जाए। तुरंत दिमाग में आएगा तेरह पंजे पैंसठ और जोड़ के कितना आ जाएगा अट्ठारह, तेरह और पांच अट्ठारह। सिंपल सा मैटर है और कोई आ ही नहीं रहा, जोड़ के भी देख लिया आपने। तो आप क्या करो, अंतर पूछा तेरह में से पांच घटा दो आठ, आंसर क्या हो गया आठ। क्लियर? देखिए बोर्ड पर समझाता हूं कि ए और बी की आयु का गुणनफल उन्होंने पैंसठ बोला था और ये तभी पॉसिबल है क्योंकि और कोई दो संख्या ऐसी नहीं जिनकी गुणा करने पर पैंसठ है। तो आपने देखा तेरह गुणा पांच कितना आ गया पैंसठ। और इसको चेक करने के लिए दूसरी कंडीशन भी दी थी कि तथा दोनों का योगफल अट्ठारह है। तो आप देख सकते हो कि तेरह प्लस पांच is equal to अट्ठारह, बोले हाँ आ रहा है। तो आपसे बोला दोनों का अंतर बता दो, तो आप क्या करोगे तेरह में से पांच माइनस कर दोगे, अंतर कितना आ गया आठ वर्ष। तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, बस हमें समझ में नहीं आता। तो I hope अब आपकी समझ में आ चुका होगा, है ना। तो हमें क्या करना होता है, हमें सिर्फ चेक करना होता है। अगर आप इसे समीकरण बना के करेंगे तो भी आप कर सकते हैं कि A B is equal to पैंसठ, A plus B is equal to अट्ठारह, then समीकरण बनाओ, सॉल्व करो, थोड़ा सा ए प्लस बी का स्क्वायर वाला फॉर्मूला लगाओ और सॉल्व कर लो। वो बहुत बड़ा तरीका है और मुझे नहीं लगता कि उसकी जरूरत आपको पड़ने वाली है, क्योंकि इतना तो reasoning आपके लिए, reasoning का मतलब ये कि शॉर्ट में करना है ना, तो मैथ नहीं चल रहा है कि मैं ए प्लस बी मान के वो लंबा चौड़ा आपको कराऊं। जो चीज़ मुझे लगे कि कराने लायक है देन वो ठीक है, बट वो कोऑर्डिनेट्स मान के एंड देन आपको फिर सॉल्व कराना, वो बहुत लेंदी मेथड हो जाएगा, जिसको आप करके भी अगर कर भी लोगे तो इतना टाइम बर्बाद कर दोगे कि एक क्वेश्चन से चाहो तीन में दो क्वेश्चन कर लोगे, तो उसको आप स्किप कर देना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, इसको मैं रफ कर देता हूँ, दो क्वेश्चन आपके कंप्लीट हो गए। तो अब अगला क्वेश्चन क्या बोला बेटा, अगले क्वेश्चन में आपसे बोला, छठे क्वेश्चन के बाद हमने छह क्वेश्चन कर लिए, आ, तीन क्वेश्चन और बचे, तीनों बहुत अच्छे क्वेश्चन है क्योंकि तीनों के तीनों मैथ के क्वेश्चन है एंड आयु वाले चैप्टर के क्वेश्चन है जो मैं कभी नहीं कराता। मैं बिकॉज इसलिए नहीं कराता क्योंकि वो मैथ का पोर्शन है एंड मैं नहीं चाहता कि कंपैरिजन हो, और क्योंकि मैथ का पोर्शन है और मैथ वाले सर ही हमेशा कराते आए हैं, तो ऑनेस्टली मेरा मैथ थोड़ा सा इतना ज़्यादा मैं ठीक है ठीक है, लेकिन जो मैथ का एक्सपर्ट बंदा है मैं उसके सामने क्या हूँ, मैं कुछ भी नहीं हूँ ना। reasoning में मैंने थोड़ा सा कह सकता हूँ कि मैंने महारत हासिल कर रखी, महारत तो कोई नहीं कर सकता, मतलब परफेक्ट तो नहीं हूँ, लेकिन हाँ reasoning में फिर भी थोड़ा कॉन्फिडेंस है कि हाँ मैं क्वेश्चन कर लेता हूँ, लेकिन मैथ में फिर भी मैथ का जो एक्सपर्ट है वो आपको ज़्यादा अच्छा बता सकता है। दैट्स वाई मैं कभी आयु के चैप्टर कराता नहीं हूँ, बट बिकॉज इस ये चैप्टर reasoning में है, दैट्स वाई मैं आपको जो इस चैप्टर में क्वेश्चन आ रहे हैं वो डेफिनेटली कराने वाला हूँ। तो थोड़ा सा कंपेरिजन मत करना, शायद मैं इतना अच्छे से ना समझा पाऊँ।
बट ट्राई करेंगे तो एटलीस्ट आप समझ जाओगे कि मैंने पढ़ाया तो है, पहले मैं पढ़ाता था, मैंने मैथ भी पढ़ाया है, बट अब काफ़ी टाइम से मैं reasoning पढ़ा रहा हूँ। ये का चैप्टर reasoning में है तो मैं आपको समझाऊंगा, आपके समझ में आएगा। बस कंपैरिजन मत करना, क्योंकि हो सकता है कि जो सर आपको मैथ पढ़ा रहे हैं वो बेस्ट है और वो आपको बहुत अच्छा पढ़ा रहे होंगे, तो that's why बस कंपैरिजन मत करना कि किसी टीचर की दूसरे टीचर से कंपैरिजन करना थोड़ा गलत हो जाता है। कंपैरिजन नहीं करोगे तो आपके समझ में अच्छा आएगा, है ना। तो देखो क्वेश्चन क्या बोला आपसे, बोला ए और बी मित्र मित्र हैं, फ्रेंड हैं, और ए बी से दो वर्ष बड़ा है, ठीक है। ए के पिता की आयु, ए के पिता डी की आयु ए से दोगुनी है और बी की आयु अपनी बहन सी की आयु से दोगुनी है। डी और सी की आयु का अंतर 40 वर्ष है, तो ए की आयु ज्ञात करें। वो सिंपल सा क्वेश्चन। देखो आपसे बोला ए और बी मित्र हैं और ए बी से दो वर्ष बड़ा है, तो सपोज करो कि ए की आयु मैंने मान ली एक्स, क्योंकि ये क्वेश्चन ऑप्शन से उठा के अगर आप करोगे तो बहुत लंबा पड़ने वाला है। कर सकते हैं, मैं करके दिखा दूंगा आप कहोगे तो, लेकिन फिलहाल हम लोग ऐसे करके बताता हूं, फिर हम बात करते हैं। तो ए की आयु मैंने एक्स मान ली अगर, तो आपसे बोला बी की आयु, तो बेटा बी जो है वो ए से कितने वर्ष बड़ा है, ए जो है बी से दो वर्ष बड़ा है, तो x minus two, यानी कि ए बी से दो वर्ष बड़ा है, ए अगर बी से दो वर्ष बड़ा है यानी कि बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, एक्स से दो वर्ष छोटी हो जाएगी, तो x minus two. फिर बोला था ए के पिता डी की आयु ए से दोगुनी है, तो डी की आयु ए से दोगुनी है, तो डी की आयु कितनी हो गई टू एक्स, इससे दोगुनी हो गई। फिर क्या बोला, बी की आयु अपनी बहन सी की आयु से दोगुनी है, तो जो बी की आयु है वो अपनी बहन सी की आयु से दोगुनी है, तो अगर ये दोगुनी है यानी कि जो सी की आयु हो गई इसकी आधी हो गई, तभी दोगुनी होगी, तो x minus two upon two. Then आपसे क्या बोला, आपसे बोला डी और सी की आयु का अंतर, डी की आयु कितनी थी टू एक्स, सी की आयु कितनी है x minus two upon two का अंतर 40 वर्ष, यानी कि इसकी वैल्यू आपको कितनी दी गई है 40 दी गई है। आपसे बोला है ए की आयु ज्ञात करें। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, बस नॉर्मल सा सॉल्व करना है, कोई इतना भारी कोई सॉल्यूशन है नहीं। आप यहां सॉल्व करेंगे, ये हो जाएगा फोर एक्स माइनस एक्स और माइनस माइनस क्या हो जाता है plus two is equal to two, इधर ले जाओ हो जाएगा एट्टी। डायरेक्टली कर लोगे या मैं करके, चलो मैं करके दिखा देता हूँ, थोड़ा सा मुझे भरोसा आपके कैलकुलेशन पे नहीं है। ये 40 एंड then upon में आ गया 2, मैंने मल्टीप्लाई कर दिया था, 2 इधर आ गया, तो नेक्स्ट पोर्शन में हो जाएगा फोर एक्स माइनस एक्स, यानी कि डायरेक्टली कर देता हूँ, फोर एक्स माइनस एक्स होता है three x plus two is equal to two चला जाएगा ऊपर, यानी कि forty into two, forty into two कितना होता है 80, तो यहां से थ्री एक्स की वैल्यू हो जाएगी eighty minus two and that's is seventy eight, तो यानी कि 2 इधर चला गया, थ्री एक्स की वैल्यू हो गई एट्टी माइनस टू यानी कि 78, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, बोले एक्स की वैल्यू हो जाएगी 78 और 3 आ जाएगा अपॉन में, डिवाइड कर दो तीन दूनी छह, एक बचा और तीन छंग अट्ठारह यानी कि छब्बीस, तो x की वैल्यू कितनी आ गई बेटा छब्बीस। क्लियर हो गई बात। अब इस क्वेश्चन को अगर आप चाहते ऑप्शन से करना तो आप कैसे कर पाते या नहीं कर पाते, देन मैं आपको वो समझा देता हूं। आप कर ऐसे सकते थे कि ए ऑप्शन उठाना है आपको, ऑप्शन आपको साइड में दिख रहे हैं, मैं थोड़ा सा देख लेता हूं एक बार ऑप्शन क्या क्या है, फिर मैं बताता हूं ऑप्शन उठाते कैसे। तो आपको दिए थे ऑप्शन 25, 26, 15, 40। तो देखो सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, पहले मैं वो उठाऊंगा जो इसके लिए मेरी कैलकुलेशन आसान हो। तो सपोज दैट कि मैंने उठाई 15, ठीक है, तो अगर ए की वैल्यू में 15 मानता तो उसने बोला था ए की वैल्यू बी की वैल्यू से दो वर्ष अधिक है, तो बी की हो जाती है 13, तो डी की कितनी हो जाती है, बोले डी की हो जाती 30, और सी की कितनी हो जाती, बोले बी सी से दो गुना है, तो इसकी सी की जो हो जाती है वो हो जाती लगभग साढ़े छह। सी की आयु कितनी हो जाती है साढ़े छह, क्योंकि बी जो है सी से दो गुना है, ऐसा उसने क्वेश्चन में बोला। आपसे बोला था डी और सी की आयु का अंतर 40 है। अब मुझे बताओ डी की आयु है 30 और सी की आयु साढ़े छह, क्या 40 का अंतर आ रहा है? सिंपल सी बात है, नहीं आ रहा। तो आपको एक बात तो समझ में आ गई कि यानी कि मुझे यहां पे वैल्यू इतनी चाहिए कि यहां पे 40 से बड़ा नंबर आए, तो ए की वैल्यू मैं वो उठाऊंगा जो 40 से बड़ा नंबर है, तो डेफिनेटली 40 भी उठाऊंगा तो अंतर ज्यादा हो जाएगा। तो मैंने सपोज करो 25 उठाया, मेरे लिए आसान, मैं ऑप्शन जो कैलकुलेशन आसान है वो, तो अगर मैं 25 उठाता हूं तो ये 23 हो जाएगी और ये 50 हो जाएगी। और फिर वही वाली बात, 23 का आधा कितना होता है, बोले 23 का आधा होता है सर 11.5। तो आप बताओ क्या 50 और 11.5 में किसी भी हालत में 40 का अंतर है? बोले नहीं सर 40 का अंतर नहीं है। तो क्या ऑप्शन उठाओगे? बोले 26। और जैसे ही आप 26 उठाओगे तो आप देखो आंसर कितनी जल्दी आएगा कि ये हो जाएगा 24, देन ये हो जाएगा बावन और ये हो जाएगा 12। क्यों? क्योंकि 24 से तो ये 12 हो गई। और आपने क्या देखा कि इन दोनों का अंतर जो बोला उसने कितना बोला है 40, तो बावन में से 12 गया 40 आ गया? बोले हाँ सर आ गया। कौन से ऑप्शन उठाने से आया? बोले 26 उठाने से आया। आंसर क्या हो गया फिर आपका 26, यानी कि ए की वैल्यू निकल के आ गई 26। ये तो एक्स वाई मान के तरीका है ही है, इससे तो आंसर आएगा ही आएगा, मैंने सॉल्व करा दिया, बट आप इसे ऑप्शन से भी कर सकते हो और मैंने आपको ऑप्शन से करके दिखा दिया। मैं अगर डायरेक्टली 26 उठा सकता था बिकॉज मुझे आंसर पता था, बट मैं आपको एक्सप्लेन करना चाहता था कि 15 क्यों नहीं है, 25 क्यों नहीं है, और 40 में कभी नहीं उठाऊंगा क्योंकि 40 इतना बड़ा नंबर है कि अंतर 40 से फिर बहुत ज्यादा आएगा, तो वो उठाने का कोई सेंस ही नहीं था। क्लियर हो गई बात? तो वो थोड़ा सा प्रैक्टिस करेंगे तो खुद समझ में आ जाएगा ऑप्शन कौन सा उठाना है। अगर मैं उठाता बाय द वे, अब मैं क्लियरली बताता हूँ, तो मैं 25 उठाता हूँ, 25 से मुझे अंदाजा लग जाता कि 25 से आंसर नहीं आ रहा, मतलब 26 से आएगा कंफर्म। तो ये मुझे अंदाजा लगता है, 15 कभी नहीं उठाता, लेकिन आपको समझाने के लिए दैट्स वाई मैंने पहले 15 उठाया, वरना आप सोचते हैं आंसर पता है इसलिए इन्होंने ये उठा लिया, तो इसलिए मैंने पहले 15 उठाया, देन फिर 25 उठाया, फिर आपको 26 उठा के मैंने समझा दिया। क्लियर हो गई बात? चलिए अब ये क्वेश्चन हो गया, ऑप्शन समझा दिया, दोनों तरीके बता दिए। अब आगे बढ़ते हैं।
एक बार फिर थोड़ा सा ऑप्शन वाला तरीका बता देता हूं कि मैंने उठाया 26, तो x की वैल्यू अगर मैं 26 मानी, आपसे बोला था b की a b से दो वर्ष बड़ा है, तो अगर दो वर्ष बड़ा है यानी कि b की वैल्यू हो गई 24। फिर आपसे बोला d की आयु a की आयु की दोगुनी है, तो अगर ये 26 है तो 26 दूनी कितना होता है बावन, यानी कि d की आयु हो गई बावन। और फिर बोला था b की आयु c की आयु की दोगुनी है, तो b की अगर 24 है तो c की हो जाएगी बारह, तभी b c से दोगुना होगा। जब इतना पोर्शन आ गया देन बोला डी की आयु सी की आयु का अंतर चालीस वर्ष है, तो आपको बस ये चेक करना है कि अंतर चालीस आ रहा है या नहीं आ रहा। तो बावन में से बारह आ गया, चालीस आ गया, और अगर अंतर चालीस आ गया इसका मतलब ये है कि आपका आंसर बिल्कुल सही है। अगर चालीस अंतर नहीं आता तो आपका आंसर गलत हो जाता। सिंपल एंड तरीका सा जो था वो था, और बाकी ये तरीका तो है ही जो मैंने आपको पहले बताया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ। आठवां क्वेश्चन क्या है? देखो मैं अगर पर्सनली अपने तरीके से बताऊं, क्योंकि जितना क्वेश्चन मैं reasoning में करता हूं, reasoning में जो पोर्शन आता है तो मुझे बिल्कुल भी ये एक्स वाई मानना बिल्कुल पसंद नहीं है, पर्सनली बता रहा हूं। मतलब ठीक है यार, तरीका है वो कर सकते हो, वो करना भी चाहिए, और सर आपको बहुत बहुत अच्छे अच्छे ट्रिक्स बताएंगे, बट मुझे पर्सनली ना एक्स वाई मानना थोड़ा सा आ, बहुत टाइम टेकिंग लगता है, मुझे टाइम टेकिंग बिल्कुल क्वेश्चंस पसंद नहीं है, तो मैं स्पीड में थोड़ा सा कराता हूँ, दैट्स वाई थोड़ा सी प्रॉब्लम हो जाती है। तो अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं। तो अगले क्वेश्चन में क्या हुआ है, अगले क्वेश्चन में एक्चुअली मुझे थोड़ा सा आवाज़ है तो मुझे लगा कि वीडियो बंद हो गई, तो मैं वो चेक करने गया था, तो आप लोग थोड़ा सा टेंशन मत लेना। तो वीडियो चल रही है और लास्ट क्वेश्चन शायद नहीं है, सेकंड लास्ट क्वेश्चन है। आपसे बोला दो भाइयों की <coughs> आयु के बीच का अंतर उनके पिता और माता की आयु के बीच के अंतर के समान है। ठीक है, चलो बड़े भाई की आयु पंद्रह वर्ष है, छोटे भाई के जन्म के समय उनकी माँ की आयु पैंतीस वर्ष थी, यदि पिता माता से पांच वर्ष बड़े हो तो बेटे के जन्म के समय। ठीक है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। दो तरीके कि ऑप्शन उठा के कर सकते हो, पहला तरीका, और दूसरा तरीका आप एक्स वाई मान के कर सकते हो। तो पहले मैं एक्स वाई मान के कराता हूँ, फिर आप कहोगे तो मैं ऑप्शन से भी उठा के करा दूंगा। तो क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन में बोला है उसने बड़े भाई और छोटे भाइयों का अंतर पिता और माता के आयु के अंतर के बराबर है। तो बड़ा भाई मैंने बिग ब्रदर लिख दिया, माइनस छोटा भाई मतलब स्मॉल, ठीक है, आ, या ठीक है चलो छोड़ो, और अंदाजे के लिए लिख लो ये बड़ा भाई हो गया, ये छोटा भाई हो गया स्मॉल। आपसे बोला पिता की आयु और माता की आयु के अंतर के बराबर है, फादर माइनस मदर, डन। यार ये ऐसा अच्छा नहीं लग रहा ना, ए कर देता है। बड़ा भाई मतलब बी, तो बड़ा से बी और ए छोटे भाई की आयु हो गई, ये फादर ये मदर, इन दोनों का अंतर जो है आयु का वो दोनों का समान है। तो मैंने अपने पास से वेरिएबल मान लिया, देन सॉल्व कर लिया। फिर आपसे बोला, फिर आपसे क्या बोला, फिर आपसे बोला कि बड़े भाई की आयु पंद्रह वर्ष है, तो बड़े भाई की आयु उसने दे दी, यानी कि ये वैल्यू उसने दे दी पंद्रह minus A is equal to छोटे भाई के आयु के समय माँ की वर्ष जो थी वो तो छोड़ दो, तो पिता की और माता की। अब देखो उसने आगे बोला था, अगर आप देखो कि पिता की, पिता जो है माता से पांच वर्ष बड़े हैं, यदि पिता माता से पांच वर्ष बड़े हो यानी कि इनका जो अंतर है वो कितने का है, पांच का है, साफ साफ दे रखा है। तो आपको पता है ए जाएगा इधर प्लस का हो जाएगा, पांच हो जाएगा माइनस का, यानी कि ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी दस वर्ष।
इतनी कैलकुलेशन तो आई थिंक आप कर लोगे पक्का, देख लो करके दिखा दूं वरना आपका हो तो देख लो बेटा, फिर समझा देता हूं कि ए इधर चला जाएगा तो ये पाँच इधर चला जाएगा माइनस का हो जाएगा, और ए इधर आके प्लस का हो जाएगा, तो ए आ गया प्लस का, ए हो गया, और पाँच इधर माइनस का हो गया तो पंद्रह में से पाँच गया दस, तो ए की वैल्यू कितनी आ गई दस। क्लियर हो गई बात। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो आपने देखा कि ए की वैल्यू बड़े बड़े भाई की आ गई पंद्रह, छोटे भाई की आ गई दस, ये बात क्लियर हो गई। आगे क्या बोला आपसे, आगे आपसे बोला ये कि दस साल पहले मां की आयु सैंतीस वर्ष थी, ठीक है, क्योंकि उसने बोला ये था, उसने बोला ये था छोटे भाई के जन्म के समय, छोटे भाई की उम्र दस है, यानी कि जब छोटा भाई पैदा हुआ था, यानी कि दस साल पहले, दस साल पहले जो इसकी मम्मी की आयु थी वो कितनी थी, सैंतीस वर्ष थी। ये कब थी, दस साल पहले, यानी कि इस समय उनकी सैंतालीस है, फिलहाल उसकी हम बात नहीं कर रहे। तो दस साल पहले यानी कि जब ये जन्म लिया था इन्होंने, छोटे वालों ने, जब ये पैदा हुए थे, दस साल पहले पैदा हुए थे, है ना, यानी कि दस साल पहले, दस ईयर बैक, दस साल पहले जो छोटे भाई की मम्मी की जो उम्र थी वो सैंतीस वर्ष थी, ऐसा उसने क्वेश्चन में बोला है। तो आपसे बोला यदि पिता माता से पांच वर्ष बड़े हों तो बड़े बेटे के जन्म के समय उनकी आयु क्या थी, यानी कि मम्मी की जो आयु पूछ रहा है कि छोटे बेटे के समय तो कितनी थी, सैंतीस थी, तो बड़े बेटे के समय मम्मी की आयु क्या थी आपको बताना है। तो यार सिंपल सा कॉन्सेप्ट समझा देता हूँ। बड़े बेटे के समय अगर मम्मी की आयु बतानी है तो दस साल पहले सत्रह सैंतीस थी, आपसे कितने साल पहले पूछा है, पंद्रह साल पहले, क्योंकि बड़े भाई भाई की आयु कितनी है, पंद्रह है। तो आप क्या करो, आप सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि अगर दस साल पहले सैंतीस थी तो पांच साल पहले और पांच साल पीछे चले जाओ, तो दस साल पहले सैंतीस थी, पंद्रह साल पहले कितनी होगी, बोले और पांच माइनस कर दो तो कितना आ गया बत्तीस, यानी कि पंद्रह साल पहले जो आयु होगी वो कितनी होगी, बत्तीस। तो मम्मी की आयु आ गई बत्तीस वर्ष, आपका आंसर हो गया बत्तीस वर्ष, खत्म। अब बच्चों बस एक चीज और बता देता हूं, इस क्वेश्चन में थोड़ी सी मिसप्रिंटिंग ये हो सकती है कि बच्चा थोड़ा सा पढ़ने में ये गलती कर सकता है कि आपसे बोलता है यदि पिता माता से पांच वर्ष बड़े हों तो बड़े बेटे के जन्म के समय उनकी आयु क्या थी। तो हम लोग पिता की आयु बता देंगे डेफिनेटली। अगर मैं बताऊं तो, क्योंकि आप लोग आंसर चेक करते हो किताब में और फिर आप कहोगे गलत है, दैट्स वाई मैंने ये एक्सप्लेन कर दिया आपको। बट इस क्वेश्चन को पढ़ के जो सेंस निकलेगा वो निकलेगा कि पिता की आयु पूछ रहा है। अगर आप गौर से गौर करोगे तो लग रहा है कि पिता की आयु पूछ रहा है, क्यों? क्योंकि क्वेश्चन में बोला है यदि पिता माता से पांच वर्ष बड़े हों तो बड़े बेटे के जन्म के समय उनकी आयु क्या थी, मतलब आपको लग रहा है कि पिता की आयु क्या थी। तो अगर सपोज करो कि पिता की आयु पूछेगा, फिलहाल तो इस क्वेश्चन में माता की आयु पूछेगा, तो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया, बट क्वेश्चन पढ़ के सेंस लग सकता है, तो उसका आंसर भी बत्तीस प्लस सात कर देंगे, सैंतीस वर्ष आंसर हो जाएगा। क्लियर? तो ये गलती किताब में हो सकती है, पेपर में नहीं होगी, तो टेंशन फ्री रहो, आंसर आप कर लेना। तरीका मैंने सिखा दिया है तो बस वहां पे ये गलती नहीं होगी। यहाँ थोड़ा सा मुझे मिसप्रिंटिंग लग रही है किताब में, बट मैंने आपको समझा दिया पहले, देन आपको बता देता हूँ कि अगर आपको पिता की आयु बतानी होती, क्योंकि पेपर में अगर पिता की आयु पूछता कि पंद्रह वर्ष पहले यानी बेटे के बड़े बेटे के जन्म के समय पिता की आयु क्या थी, अगर ये पूछता तो जब माँ की बत्तीस आ गई है और दोनों में अंतर कितने का है, पांच साल का, तो फिर आंसर सैंतीस हो जाता। क्लियर हो गई बात? चलिए फिलहाल ये आपके समझ में आ चुका होगा। अब आगे बढ़ते हैं। आगे आपसे क्या बोला है, देन आगे आपसे बोला गया है एक मिनट बस, ठीक है। आगे बोला गया दो वर्ष पुरुष, दो वर्ष पूर्व एक क्लब के तीन सदस्यों की औसत आयु तीन वर्ष थी। तो ये औसत देखो एवरेज आ गया, मैंने आपको बताया था ना कितने सारे चैप्टर आ रहे हैं मैथ के, और अभी तो ये एग्जाम्पल्स में इतने चैप्टर आ गए हैं। अभी जब मैं आपको प्रैक्टिस सेट कराऊंगा, ये पूरा चैप्टर सॉल्व कराऊंगा, तब आप सोचते रह जाओगे, देखते जाओगे इतने क्वेश्चन, इतने चैप्टर मैथ के एक ही चैप्टर में। तो इसलिए थोड़ा सा ना आपको मैथ बहुत थोड़ा सा अच्छी होनी चाहिए, वरना आपको थोड़ी भी दिक्कत पड़ने वाली है। तो आपसे बोला दो वर्ष पूर्व एक क्लब के तीन सदस्यों की औसत आयु तीस वर्ष थी। अब एक बात बताओ, तीन सदस्यों की औसत आयु बोला है तीस वर्ष, तो तीस गुणा तीन कर देंगे, यानी कि टोटल कितनी हो जाएगी नब्बे। अब आप कहोगे तीस गुणा तीन क्यों किया? बेटा औसत आयु का मतलब क्या होता है कि आपने तीनों को जोड़ा और फिर तीन से भाग कर दिया। एवरेज का मतलब क्या होता है कि मैं पांच लोगों का अगर एवरेज निकालना है मुझे तो मैं पांचों लोगों को टोटल जोड़ूंगा, देन फिर पांच से भाग कर दूंगा। तो आपको अगर औसत तीस दिया है तीन लोगों का, यानी कि आपने तीनों की जो भी आयु रही होगी वो जोड़ी होगी और तीन से भाग किया होगा, तो टोटल आयु कितना, उनका योग कितना रहा होगा तीनों की आयु का, वो निकालना है आप। तो आप तीस से टोटल किससे गुणा कर दो, तीन से, क्योंकि तीन से भाग किया था। तो तीस यहाँ कितना हो गया नब्बे, यानी कि जो आयु का योगफल था वो कितना था नब्बे था। लेकिन ये था दो वर्ष पूर्व, ये कब था, ये दो वर्ष पूर्व था, ठीक है, एग्जैक्ट नहीं है, ये दो वर्ष पूर्व है। तो मुझे बताओ इस समय कितना होगा। तो देखो सिंपल सी बात है, अगर इस समय मुझे बताना हो तो तीनों की आयु में दो दो वर्ष बड़े होंगे, पहले वाला भी दो वर्ष बड़ा होगा, दूसरा वाला भी दो वर्ष बड़ा होगा, तीसरा वाला भी दो वर्ष बड़ा होगा। जितना आपकी आयु बढ़ती है उनका उतना ही एवरेज बढ़ता है। क्यों? क्योंकि दो दो तीनों में जोड़ोगे, देन फिर आप तीन से भाग करोगे उसको, तो लौट फेर के दो ही आने वाला है। तो आपने क्या देखा, जब दो दो आप तीनों में बढ़ा दोगे तो टोटल कितना हो जाएगा छियानवे, यानी कि जो वर्तमान आयु आ जाएगी, जो वर्तमान आयु आ जाएगी तो दो वर्ष ये था, तीन वर्ष पहले जो भी उसने बोली थी, दो वर्ष पहले बोली थी, वो कितनी आ गई थी नब्बे, यानी कि वर्तमान आयु में बताऊंगा दो वर्ष बाद, तो तीनों की आयु में दो दो बढ़ा दूंगा तो नब्बे और छह कितना हो जाएगा छियानवे। दो वर्ष एक के में, दो वर्ष दूसरे के में, दो वर्ष तीसरे में, तीनों के में दो दो बढ़ा दिया, टोटल कितनी हो गई छियानवे। जितना हम इधर जोड़ते हैं उतना ही इधर जोड़ते हैं। तो यानी कि वर्तमान आयु का जो औसत आ गया वो कितना आ गया छियानवे वर्ष आ गया। अब क्या बोला उसने, उसने बोला कि आज दो सदस्य क्लब में शामिल हुए पर उनकी आयु का औसत सेम रहा, मतलब दो और सदस्य जुड़ गए लेकिन उनकी आयु का औसत में कोई परिवर्तित नहीं होता। लेकिन लेकिन यदि नए सदस्यों की संख्या का आयु का अंतर छह वर्ष है तो दोनों नए सदस्यों में छोटे वर्ष की आयु कितनी है। चलो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। अब मैं आपको समझाता हूं कि इसमें करना क्या है। आपको देखना क्लब में अब सदस्यों की संख्या कितनी हो गई पांच, पहले कितनी थी तीन, लेकिन औसत तीस ही रहा, तो औसत अगर तीस ही रहा तो पांच तिया पंद्रह, यानी कि जो कितना औसत आ गया टोटल जो योगफल आ गया वो कितना आ गया एक सौ पचास आ गया। अब उसने बोला क्या, माना क्लब के, अब आपसे जो बोला है दो नए सदस्यों से छोटे सदस्य की आयु पूछिए, ठीक है।
क्लब के पांच सदस्यों की कुल आयु कितनी आ गई? बोले 150 आ गई सर। अब दो नए सदस्य जुड़े और दो नए सदस्य जब जुड़े तो वैल्यू कितनी आ गई? 150 आ गई। तो अगर मैं उसको मान रहा हूं, सपोज करो मैंने मान लिया ए और बी, एक को मान लिया ए और एक को मान लिया बी, तो इन दोनों को जब मैंने जोड़ा तो औसत कितना बढ़ गया? बोले पहले सर 150 हो गया, लेकिन पहले जो था वो कितना था? छियानवे था। जब दो दो साल वर्तमान का निकाल रहा हूं मैं, तो वर्तमान का कितना आया है? 150 आया है, और यहां कितना आया है? छियानवे आया था, अभी मैंने निकाला था। तो आप अगर निकालेंगे तो a प्लस बी का टोटल जो आया, सिर्फ a प्लस बी का टोटल, क्योंकि इसमें से मैंने ये तीन माइनस कर दिए, इन तीनों का छियानवे था और इन दोनों के आने के बाद 150 हो गया, तो कितना आया? बोले सर चौवन आया। तो a प्लस बी जो मैंने दो लोग बाद में जुड़े हैं उनका आयु का योगफल कितना आ गया? चौवन आ गया। ये आपकी समझ में आ गई बात। अब आपने क्या देखा? अब आपने ये देखा कि इनकी आयु का अंतर जो दिया है, तो इसको अगर मैं समीकरण वन मान लूं और a माइनस बी की आयु का अंतर उसने कितना दिया है? छह दिया है। ये उसने दिया है, मैं नहीं बोल रहा, क्वेश्चन में बोला है कि जो, जो नए सदस्य जुड़े हैं उनकी आयु का अंतर कितना है? छह। तो बेटा इसको जब आप सॉल्व करोगे, इसको जब आप सॉल्व करोगे तो देन सपोज करो कि आपने अगर, आपने अगर प्लस करो या माइनस करो, कुछ भी करो, कैसे भी सॉल्व कर सकते हो। तो अगर आप प्लस करोगे तो ये हो जाएगा टू ए और प्लस से बी से बी कट जाएगा, तो टू ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी? बोले चौवन और छह साठ आ जाएगी, आ जाएगी। तो ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी? बोले सर दो से काट दो, तीस दूनी साठ, ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी? तीस। अब एक बात बताओ, सॉल्व कर लो खुद ही अपनी कि ए प्लस बी की वैल्यू उसने कितनी दी है? चौवन। तो बेटा ए की वैल्यू तीस है, तो तीस plus B is equal to चौवन, पूरा सॉल्व करके दिखा रहा हूं, समीकरण वन में वैल्यू रख रहा हूं। तो यहां से बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी? चौवन माइनस तीस, यानी कि बी की वैल्यू आ जाएगी चौबीस। अब कसम से कह रहा हूं कि मैं ये बचपना कभी नहीं करूंगा, देन ऐसे सॉल्व करके दिखाना ये बकवास है, आपको समझाने के लिए करा रहा हूं। आप सिंपल सा समझ लो, यहां से ए की वैल्यू तीस आ गई तो सिंपल सा है, टोटल कितना चाहिए मुझे? चौवन, तो तीस में चौवन, चौवन चाहिए और तीस मेरे पास है कितना कम है? चौबीस, यानी कि छोटे वाले की आयु कितनी आ गई? चौबीस। दोनों में तो छोटा कौन है? चौबीस। तो आंसर क्या हो गया? चौबीस। तो छोटे वाले की आयु कितनी आ गई? चौबीस। आपका आंसर हो गया चौबीस, खल्लास, खत्म। क्लियर हो गई बात? ये एमपी पुलिस में आया था, क्लियर? ये कब आया था? एमपी पुलिस में आया हुआ क्वेश्चन है। कोई दिक्कत तो नहीं है? चलिए, मुझे नहीं लगता कि अब कोई दिक्कत होनी चाहिए, और अगर दिक्कत नहीं है तो टाइम वेस्ट ना करते हुए आगे बढ़ेंगे और क्वेश्चन करेंगे। तो फिलहाल मैं आपको बता देता हूं कि आप सभी लोग जुड़े रहे इतनी देर तक, आप सभी का दिल से बहुत बहुत आभार, धन्यवाद आप सभी का। और कल जो मैं कराने वाला हूं इसका प्रैक्टिस सेट कराऊंगा, और कल थोड़ा सा गैप हो गया था उसके लिए माफी चाहूंगा। गैप होने का रीजन था कि थोड़ा सा लाइटिंग का इश्यू हो रहा था, कुछ प्रॉब्लम हो गई थी, आ, मेरे यहाँ नहीं, सिर्फ मेरे घर में नहीं, पूरे कॉलोनी में थोड़ा सा इश्यू था लाइटिंग का, जिस वजह से वीडियो मैं बना नहीं पाया। अंधेरे में कैसे बनाता आप लोगों को दिखते नहीं, तो इसलिए थोड़ा सा इश्यू हो गया था। बट आज मैंने आपको टाइम पे वीडियो अपलोड कर दी है, नेक्स्ट वीडियो भी आपको पक्का टाइम पे मिलेगी। तो ऐसे ही बस जुड़े रहिए और प्यार देते रहिए अपना। मिलेंगे कल रात आठ बजे, डेली लाइव आठ बजे क्लास चलती है, प्लीज आठ बजे लाइव आ जाया करो जो लोग आ सकते हो, और जो नहीं आ सकते उनका तो मैं कुछ कर ही नहीं सकता, वो बाद में देख लो जब आप फ्री हो, ठीक है। तो अब साइड में आपको ये दिख रहा है मेरा नाम, मेरा नंबर, इंस्टाग्राम, फेसबुक, telegram. ये सिर्फ दिखाने के लिए नहीं है बेटा, इसे ज्वाइन करना है। इंस्टाग्राम सभी चलाते हो ना, तो फॉलो करो। दो आईडी हैं इंस्टाग्राम की, आ, आप मुझे फॉलो करो, देन आप जब उसको फॉलो करोगे तो आपको दूसरी आईडी अपने आप दिख जाएगी, guitar by himanshu shrotriya sir है। जैसे आप डालोगे ना guitar by himanshu shrotriya sir, then वो आईडी भी दिख जाएगी आपको, और उससे मैं फॉलो बैक भी कर लूँगा, फिलहाल मैं बता देता हूँ आपको। तो telegram, इंस्टाग्राम, फेसबुक, इंस्टाग्राम, सबको फेसबुक पेज वगैरह सब दे रखा है। फिलहाल कुछ करो मत करो, telegram जरूर डाउनलोड कर लेना, बिकॉज पीडीएफ्स वगैरह वो वहाँ पे मिलती रहती हैं आपको। जीडी वगैरह के सारे पेपर्स के सारी डेली करंट अफेयर्स भेजता रहता हूँ, नोटिफिकेशन भेजता रहता हूँ, और इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं उसी पे भेजता हूँ। तो आप लोग अगर telegram ज्वाइन करोगे तो बहुत बहुत अच्छा होगा। तो कल मिलते हैं रात आठ बजे, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, शुभरात्रि।